Hello dear students and all respected viewers, myself Pritam sir and now we will see understand and write 2 तो dear students हम क्या करेंगे यहाँ पर आज जो lesson देखेंगे maths का उसमें हम understand करेंगे और लिखना सीखेंगे 2 को तो यहाँ पर 2 देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 1 and 2, 2 teddy bears हैं तो हमें यहाँ पर आज से 2 object देखने हैं, हैना 1, 2, counting हम करते हैं 1, 2 तो 2 को हम कैसे लिखते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 को हम इस तरीके से लिखते हैं और 2 की spelling क्या है, T-W-O, क्या है, T-W-O, हमने 1 की spelling क्या देखी थी, 1 की spelling में पहले यहाँ पर तोड़ा सा लिख देता हूँ, ताकि आपका revision भी हो जाए, O, है न, then N और E, यह था हमारा 1, लेकिन आज हम क्या पढ़ रहे हैं 2, तो 2 की spelling है, T-W-O, तो यह हो गया हमारा 1, और क्योंकि जब हम यहाँ पर count करेंगे, तो पहले हम 1 count करेंगे, then हम count करेंगे, 2, तो यहाँ पर देखी जो horns है, horns मतलब sing होते हैं, cow को देखा होगा, आपने buffalo को देखा होगा, goats को देखा होगा, तो उनके सर के ओपर क्या रहता है, sing रहता है, horns होते हैं, तो कितने horns हैं यहाँ टू, कितने है, वान, टू, तो टू हाउंस है, अब यहाँ पर यह क्या है, हमारा pendant है, pendant पता न, आपको जो earrings होती है, उसमें लगते हैं, इवन, कपड़े में भी देखो, कुछ जो बेबीस के कपड़े होते हैं, उसमें भी यह पैंदेंट लटकते हैं, तो वो है इसको हिंदी में लटकन कहते हैं तो ये कितने हैं? 1, 2 तो एक और एक इससे क्या बन जाता है? 2 बन जाता है और अगर हमें 2 फिंगर से इंडिकेट करना है तो हम इस तरीके से इंडिकेट करेंगे तो 1, 2 तो इस तरीके से हो गया अब यहाँ पर जो एक छोटी सी लाइन दी हुई है उसे भी हम पढ़ते हैं यहाँ पर यह जो हमें एक्टिविटी दी है यह कंप्लीट करेंगे तो यहाँ कह रहा है 2, 2, 2 2 ears has a rabbit and 2 eyes 2 2, 2, 2 2 ears has a rabbit and 2 eyes 2 तो rabbit आपने देखा है ना खरगोश खरगोश के पास क्या होते हैं 2 बड़े-बड़े कान होते हैं तो 2 ears has a rabbit तो 2 कान होते हैं rabbit के पास खरगोश के पास and 2 eyes 2 और 2 आखे भी होती हैं तो 2 क्या हैं उनके पास ears और 2 eyes हैं तो यह हमने यहाँ पर देख लिया, तो one, two, one, two, यहाँ पर आज हमें यह practice करनी है, अब आते हैं हम यहाँ पर draw two object, जो activity दी है, उसमें हमें two object को draw करना है, तो यहाँ पर horn था, यहाँ पर आपका ear rings का क्या था, pendant था, तो आप यहाँ पर क्या बनाना चाहोगे, तो आप साथ में हम पहनते हैं, तो ring कैसी होती है, circle सी होती, तो यह हो गया one, और यह हो गया हमारा two, एक काम करते हैं, तो इस ring के ऊपर हम कुछ और color लगा देते हैं, तो एक काम करते हैं, हम लेते हैं blue color, और blue color का इसमें हम diamond लगा देते हैं, तो यह हमारा हो गया ring, और यह ring आप कहा पहन सकते हैं अपने fingers में तो कितने यहां पर हो चुके हैं rings वान टू कितने हैं वान टू तो two horns देख लिए हम लोग ने वान टू फिर उसकी बाद two pendant देखें वान टू फिर हमने दो यह सॉरी rings देख लिए जो finger में rings पहनते हैं वह देख लिए one and two two को finger से कैसे दिखाएंगे इस तरीके से दिखाएंगे and then two को लिखेंगे कैसे इस तरीके से आपे देख सकते हैं and two की spelling क्या है two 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 ears has a rabbit and two eyes two तो यह हमारा हो गया two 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 तो इस तरीके से हमने आप और ने आपके हम देखते हैं कि कौन कौन से अइस ऐसे एक्टिवीटीस दिऊ हूई है तो यहाँ पर एक्टिवीटीस में कह रहा है की ड्रो टू आप टू क्या है तो तो ड्रोटू क्या आगे दिया है circle, क्या दिया हुआ है circle, draw two, यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ है, rectangle तो rectangle आप देख सकते हैं है ना, तो अब हम यहाँ पे two circles करने हैं, तो two circles के लिए हमें काम करते हैं, color थोड़ा सा change कर लेते हैं, हम color ले लेते हैं green ले ले, चलो ठीक है, green ले लिया तो मैं two circles यहाँ पे draw करता हूँ तो one circle ये two circle थोड़ा और अप लोग अच्छे से बना लिजेगा, तो one circle two circle then color change कर सकता हूँ मैं तो मैंने color क्या किया, थोड़ा सा change कर ले, मैंने red ले लिया, अभी red color लेके मैं क्या draw करूँगा rectangle ड्रॉग करूँगा, तो rectangle मैं आपको पता है ना कि, एक one side, two side three side, four sides तो four sides होते हैं तो ये हमारा बन गया one rectangle then हमारा एक और rectangle हमें करना है ना, और बनाना है तो ये one, two, three four sides तो हमारा one rectangle और यहाँ पर बन गया, तो कितने rectangle हो गए, one rectangle, two rectangle, circle कितने हो गए, one circle two circle, तो dear students इस तरीके से आपको ये activity complete करनी है, जो parents अपने बच्चों के साथ ये video देख रहे हैं तो वो उन बच्चों को pencil color दें और यहाँ पे इस तरीके से उनसे draw करवाए अगर colorful होगा, तो बच्चों को और मज़ा आएगा, क्योंकि और भी activities में आपको color feel करने होते थे, और colorful नहीं है, colors नहीं है तो आप pencil से भी draw कर सकते हो तो यहाँ पे क्या draw करना था two circle draw करना था, वो हमने किया यहाँ पे two rectangle draw करना था, वो हमने किया अब आईए dear students, हम सीखते है two कैसे बनाते हैं, तो two बनाने के लिए हमें सबसे पहले ना half circle लेना पड़ता है then थोड़ा सा slanting line और उसके बाद एक horizontal line तो यहाँ पे जो dots dots हैं उसको ही आप मिलाईएगा, मैं भी मिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इस तरीके से थोड़ा सा half circle slanting line हलकी सी, फिर उसके बाद एक horizontal line, तो हमारा बन गया two, फिर क्या करेंगे हम half circle लेंगे then slanting line, sorry horizontal line, two half circle, या फिर जो भी dots dots दिया है, उसको आप ऐसे मिला दीजी, तो हमारा क्या बन जाएगा two, फिर ये भी हो गया हमारा two जो भी dots हैं, उसे आप मिला दीजी, हलका सा circle बनाते हैं slanting line लेते हैं, और एक horizontal line, तो हमारा बन जाता है two, तो हमने six times practice कर ली है उपर, अब यहाँ पे one time पहले से two दे दिया हुआ है, ये थोड़ा इसने design में बनाया है but हम five times और practice करेंगे, तो हमने बनाया half circle, slanting line और एक horizontal line, हमारा हो गया two half circle, slanting line vertical, sorry, horizontal line है ना, तो आदा circle ऐसा हमने बनाया, फिर एक ऐसे tdc line कीची, फिर एक cdc line कीची, है कि नहीं, तो हमारा क्या हो गया, ये two हो गया, तो इस तरी किसे dear students आप पुरा, का पुरा जो भी है fill कर दीजिए, और two और अच्छे से, जितना हो सके, उतना अच्छे से two बनाने की कोशिश करिए तो हमने आज देख लिया two और two की spelling क्या होती है तो two की spelling होती है t, w, o two की spelling क्या होती है t, w, o t, w, o t, w, o और इसको हम लिखते कैसे है, इस तरीके से है कि ने, हमने कई बार ऐसे बनाया है तो इस पे आप बनाओगे और इसको complete करोगे तो I hope dear students, यहाँ पे आपने two को भी understand कर लिया है, और इसको लिखना भी सीख लिया है, हम next वीडियो में मिलेंगे जहाँ पर कि लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए चैनल पर अगर आप नए है तो इसे सब्सक्राइब करिए हम next वीडियो में मिलेंगे नए concepts को सिखेंगे, नए topic को सिखेंगे तब तक के लिए goodbye and take care